Good morning everyone. Market में हमें ओपनिंग होते कुछ रिजेक्शन नज़र आ रहा है, अब कहीं ना कहीं होल्ड करके ऊपर जा रहा है। तो जैसे मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि अगर कोई हमें अच्छा गैप अप देखने को मिलता है और वहाँ पर अगर ओपन होते रिजेक्शन आ जाए तो वेट कर लेना चाहिए, डायरेक्टली मार्केट के अंदर नहीं घुसना चाहिए, क्योंकि मार्केट कुछ अलग कर सकता है। और nifty के अंदर भी कुछ ऐसा ही हुआ, कुछ सेलिंग हुआ, उसके बाद थोड़ा बहुत रिकवर वगैरह करने की कोशिश करा है। तो मुझे लगता है यहाँ पे मैं काम कर लेना चाहिए। ऐसा कोई मेजर सेलिंग वगैरह तो नज़र आ नहीं रहा। मार्केट ने जस्ट एक कैंडल बनाया, वो तो बना ही लेता है जब ऑल टाइम हाई के आसपास होता है, तो ऐसे कैंडल बनाना कोई मार्केट में बड़ी बात नहीं होती, कभी नीचे गया ऊपर चला गया, लेकिन ओवरऑल ऐसा कुछ किया नहीं मार्केट में जिसमें हमें खतरा बढ़ जाए कि मार्केट गिरने वाला है। तो मैं यहाँ पे अपना काम करना शुरू करता हूँ। अड़तालीस पाँच सौ का हम यहाँ पे call ऐड करेंगे विद नाइन हंड्रेड क्वान्टिटी, फिर अड़तालीस छः सौ का, और nifty में तो Bank nifty से भी अच्छा चार्ट है। Bank nifty का चार्ट इतना अच्छा नहीं है जितना nifty का जो रिकवरी हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे हम तेरह सौ क्वान्टिटी ऐड करेंगे। देखिए मार्केट में जब हम काम करें तो वहाँ पे छोटी से छोटी मिस्टेक भी हम नहीं कर सकते। प्रॉपर हमें हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। अगर हम कुछ भी गलती करते हैं तो उसका आपकी पोजीशन में नज़र आएगा, आपको उसका लॉस नज़र आएगा, आपको उसका प्रॉफिट नज़र आएगा। अगर हम कहीं पे भी गलत गलत एंट्री लेते हैं, जल्दी से जल्दबाजी करते हैं, तो वो मार्केट के अंदर नहीं चलता। सोच समझ कर यहाँ पे फैसला लेना पड़ता है। अब देखिए हमें कहीं ना कहीं नज़र आ रहा है कि यहाँ पर भी ओपन होते रिजेक्शन आ गया, अब कहीं ना कहीं क्लोजिंग प्राइस से सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश करा है। Bank nifty के अंदर भी हमें कुछ रिजेक्शन नजर आया, अब थोड़ा बहुत ऊपर जाने की कोशिश करा है। तो अब ये मार्केट ऊपर चला ही जाएगा या फिर से रिजेक्शन आएगा, ब्रेकडाउन वगैरह करेगा, अड़तालीस पाँच सौ के नीचे चला जाएगा, वो हमें देखना होता है। तो मार्केट के अंदर देखिए यहाँ पे डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है, नहीं है, तो एक रिजेक्शन तो मार्केट ने दे दिया। अब यहाँ पे फर्दर और क्यों नहीं गिरना चाहिए मार्केट, क्योंकि देखिए मार्केट में अगर आप ये चार्ट देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पे चलना शुरू किया, मार्केट अपसाइड ही जा रहा था, यहाँ पे ब्रेकआउट वगैरह भी बनाए, कंटिन्यू मोमेंटम किया, तो यहाँ पे बायर आए होंगे, मैं भी आपने भी बाय कर रखा होगा, मैंने भी बाय कर रखा था। उसके बाद यहाँ पे एक मेजर रिजेक्शन आ गया, तो यहाँ पे जो निकल गया वो तो निकल गया, लेकिन अगर कोई नहीं निकला, उसे लगा कि नहीं है ये तो मार्केट ऐसे कंटिन्यू ही निकलता जाएगा, तो मार्केट में जैसे ही रिजेक्शन आया होगा उसका या तो एसिलिट हो गया होगा या फिर इस प्रकार के मोमेंटम में देखिए वो निकल जाते हैं। वैसे तो आपको ये लगे सर अड़तालीस पाँच सौ टूटा नहीं, मे भी वो बैठे रह गए होंगे। देखिए अगर ये छोटे छोटे कैंडल बनाकर धीरे धीरे आता ना तो मे बी वो बैठे रहते हैं, लेकिन इतनी फास्ट कैंडल जब निकलता ना तो अचानक से माइंडसेट चेंज हो जाता है कि हाँ आज तो मार्केट गिरेगा, चलो भागते हैं, ठीक है। जब पोजीशन बनी होती है ना तब समझ में आता है कि ये कैंडल कितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं। जब पोजीशन नहीं बनी होती, अभी हम चार्ट देख रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि ये तो मार्केट रुक गया तो यहाँ पे तो पोजीशन होल्ड करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब पोजीशन बनी होती है उसमें जब सेलिंग आता है तो ट्रेडर निकल जाता है और डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो उसे निकालना पड़ता है। अगर उसने अच्छा अच्छा क्वांटिटी ले रखा है और मार्केट अगर गिरना शुरू कर चुका है, उसे अगर होल्ड भी करना है तो ठीक ठाक वो क्वांटिटी मार्केट में निकाल देता है। तो ये जो सेलिंग हुआ है यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करके बैठे हैं उनको तो मार्केट ने निकाल रखा है। उसके बाद यहाँ पे जो बायर हैं, क्योंकि अड़तालीस पाँच सौ सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर ही क्लोज किया है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ बायर मार्केट के अंदर आ जाते हैं। तो इस प्रकार की परेशानी उन्हें भी देखने को मिली, डायरेक्ट उन्हें भी प्रॉफिट मार्केट ने नहीं दिया, थोड़ा बहुत परेशान करने की उनको कोशिश किया है। अब या तो उन्होंने कट कर लिया होगा अपना पोजीशन, अदरवाइज छोटा सा वार्निंग दिया और मार्केट अब जैसे रिकवरी करना शुरू किया मैंने वहाँ पे बाइंग कर लिया। क्योंकि अगर मार्केट को नीचे ही जाना होता तो या तो गैप डाउन ओपन हो जाता, या फिर ये गिरा तो था ही और गिर जाता डायरेक्टली, या फिर ऐसे थोड़ा बहुत रुक कर भी ब्रेकडाउन वगैरह करता, उस कंडीशन में भी हम वेट कर लेते। लेकिन ऐसे कोई भी बात मुझे नज़र नहीं आ रही, ना ही तो मार्केट ने कोई ब्रेकडाउन किया, एक छोटा सा रिजेक्शन दिया, अब रिकवर होना शुरू हो चुका है। ऑल टाइम हाई के आसपास छोटी मोटी रिजेक्शन मार्केट के अंदर आते रहते हैं। ओवरऑल मुझे कुछ ऐसा नजर आ नहीं रहा था जिसके अकॉर्डिंग मैं सेल कर पाऊँ। बायर वगैरह को मार्केट ऑलरेडी निकाल चुका है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, मार्केट के अंदर छोटा मोटा नीचे जाते हुए ऊपर जाने की कोशिश करा, वहाँ पर मैंने बाइंग किया है। nifty के अंदर कुछ ऐसा है, यहाँ पे भी देखिए एक रिजेक्शन आ गया, तो यहाँ पे जो बाइंग वगैरह कर रहे थे उनको तो मार्केट ने निकाल दिया। दूसरा nifty के अंदर, अब bank nifty के अंदर जब साथ में सेलिंग आ रहा होगा तो यहाँ पे भी ट्रेडर भाग करने के लिए होंगे। फिर दोबारा से क्लोजिंग प्राइस का सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है तो मुझे सेलिंग करने का कोई रास्ता नजर आ नहीं रहा, तो मुझे बाइंग करना ही अच्छा लगा, तो बाइंग मैंने यहाँ पे किया। हाँ, यहाँ पे एसएल नहीं है तो मार्केट को एसएल क्रिएट करने पड़ेंगे, तो वो क्रिएट कैसे करेगा नहीं करेगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन सेलिंग यहाँ पे नहीं बन सकता। ये बात मैंने आपके साथ कल भी कही थी कि सेलिंग नहीं कर सकते, बाइंग हम कर रहे हैं। हाँ, यहाँ पे थोड़ा बहुत परेशान तो हमें मार्केट करेगा, लेकिन ओवरऑल मार्केट ऊपर जा रहा है तो हमें यहाँ पे मार्केट के साथ ही चलते रहना चाहिए। सेलिंग कब करेंगे? मिनिमम कोई सपोर्ट टूट जाए, जैसे आज कल हमने एक सपोर्ट लगा रखा था कि अगर वो टूटेगा तो उसके नीचे अगले दिन हम काम कर पाएंगे। आज हमारे लिए क्या है अड़तालीस पाँच सौ, अगर आज के दिन अड़तालीस पाँच सौ टूट जाता है तो फिर हम अगले दिन सेलिंग करेंगे। डायरेक्टली सेलिंग करने की हमें यहाँ पे कोई भी आवश्यकता नहीं है, तो मार्केट को बढ़ने देते हैं आराम से। जब किसी दिन किसी लेवल का ब्रेकडाउन वगैरह हो जाएगा उसके बाद में भी हम काम कर लेंगे, अदरवाइज सेलिंग में मार्केट में हाथ मत लगाओ जब तक एक पर्टिकुलर सपोर्ट वगैरह का ब्रेकडाउन ना हो। और अब तो हमारे पास बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, अड़तालीस पाँच सौ जब तक ना टूटे तब तक सेलिंग वगैरह नहीं करना है। बाइंग करने के लिए अगर रिजेक्शन आ गया तो वेट कर लो, जब रिकवरी होना शुरू हो जाए वहाँ पर काम कर लो, सबसे अच्छा मेथड है। तो वेट करते हैं, अभी हमें ठीक ठाक प्रॉफिट मार्केट के अंदर नजर आ रहा है, मे बी मोमेंटम मार्केट में जल्दी होगा तो अच्छा पैसा हमारा बन जाएगा। तो यहाँ पे हमें अच्छा प्रॉफिट नजर आ रहा है, इससे भी ऊपर चला गया था मार्केट में, लेकिन अब एक छोटा सा रिजेक्शन आ गया Bank nifty के अंदर, तो एक इंडेक्स में ब्रेकआउट हो जाने दीजिए, उसके बाद हम एग्जिट कर लेंगे। या फिर अब तो मैं ये सोच रहा हूँ कि थोड़ा बहुत रिकवरी मिल जाए, जैसा पहले प्रॉफिट नज़र आ रहा था वैसा भी नज़र आ जाए, वहाँ पे हम एग्जिट कर लेंगे। लेकिन अगर हम रिस्क लेंगे तो एक इंडेक्स के अंदर तो ब्रेकआउट होने देते हैं। जब भी एक इंडेक्स के अंदर ब्रेकआउट हो जाएगा वहाँ पे डेफिनेटली हमें टारगेट वगैरह बुकिंग करना होगा। छोटा मोटा रिजेक्शन तो मार्केट के अंदर आता रहता है, जैसे ही मार्केट एक रेजिस्टेंस को टेस्ट करेगा वहाँ पे हल्का फुल्का रिजेक्शन तो मार्केट देगा। इस बार जब मार्केट मोमेंटम करेगा तो मे बी हम ब्रेकआउट वगैरह के आसपास पहुँच जाएंगे, जहाँ पे हम अच्छा बेनिफिट उठा पाएंगे। तो रुक जाते हैं, ऐसी कोई डरने वाली बात है नहीं। मार्केट में मोमेंटम आए तो डेफिनेटली एक बार क्रॉस ओवर तो करेगा, उसके बाद कुछ अलग करे तो वो एक अलग कहानी रहेगी, लेकिन एक बार मार्केट निकलना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, जैसा हम एक्सपेक्टेड करे थे कि Bank nifty के अंदर ब्रेकआउट वगैरह हो सकता है, उसको तो स्मूथली मार्केट ने किया, लेकिन अब कुछ रिजेक्शन हमें नज़र आ रहा है और nifty ने ब्रेकआउट अब तक किया नहीं है और प्रॉफिट अपना अच्छा हो गया, तो Bank nifty के अकॉर्डिंग हमें एग्जिट वगैरह ले लेना चाहिए। nifty अपना ब्रेकआउट करेगा या नहीं करेगा, कभी कभी क्या होता है एक इंडेक्स के अंदर ब्रेकआउट हो जाता है, दूसरा इंडेक्स ब्रेकआउट कर नहीं पाता। फिर क्या होता है जिसमें ब्रेकआउट नहीं हुआ वो अच्छे से रेजिस्टेंस ले लेता है और जो ब्रेकआउट होता है वो फेलियर में कन्वर्ट हो जाता है। तो उस सिचुएशन में मे बी मार्केट में सेलिंग वगैरह भी हो सकता है, लेकिन उससे हमें कोई लेना देना नहीं, क्योंकि अपना टारगेट अच्छा नजर आ रहा है तो वहाँ पे एग्जिट वगैरह लेके निकलो। इससे भी अच्छा चला गया था जब कम होना शुरू हुआ, जब कुछ हमें रिजेक्शन नजर आए वहाँ पे हमने एग्जिट वगैरह किया है। क्योंकि देखिए क्या होता है, अगर मार्केट में 500 से 700 पॉइंट का मोमेंटम होना है, वहाँ पे हमें 200 से 300 पॉइंट भी अगर मिल जाए ना, वो हमारे लिए बेस्ट है। अगर हम ये बैठे रहेंगे कि नहीं मार्केट तो 49,000 को आज के दिन टच करने वाला है, तो टच तो मे भी कर देगा, लेकिन उसमें क्या होगा कि इस प्रकार के रिजेक्शन भी आपको झेलने पड़ेंगे। तो वो रिजेक्शन आएंगे, आपके प्रॉफिट कम करेंगे, आपको मे बी मार्केट निकाल भी दे, और कभी कभी ऐसा होगा कि कंप्लीट मार्केट घूम जाएगा, तो उसमें खतरा बढ़ा रहता है। तो जब आप इंट्राडे में काम करते हो तो इंट्राडे के लिए काम करो, जब आप पोजिशनल बड़े टारगेट रख रहे हो तो वहां भी इस प्रकार की सिचुएशन देख सकते हो कि नहीं मैं बैठा रहूंगा, मार्केट में कंटिन्यू मोमेंटम रह सकता है। तो मैंने तो इंट्राडे के लिए पोजीशन बनाया तो उसमें मुझे एक अच्छा कंटिन्यू मोमेंटम मिल गया, तो मैं ज़्यादा यहाँ पे रिस्क नहीं ले सकता। अच्छा टारगेट नजर आने के बाद, ब्रेकआउट होने के बाद एग्जिट लेना बनता है, स्पेशली जब मार्केट प्रॉफिट कम कराओ। बात करते हैं कि यहाँ पे हमने पोजीशन मार्केट के अंदर क्यों बनाया था, क्योंकि हमें एक रिजेक्शन ही नजर आ रहा था, अदरवाइज इसमें कोई मार्केट में चेंज हुआ ही नहीं था। यहाँ पे जो बायर थे उनको मार्केट निकाल चुका था, यहाँ पे जो बायर थे इस प्रकार की सेलिंग को देखकर कुछ ना कुछ वार्निंग इनको भी मिला था। उसके बाद जैसे रिकवरी होना शुरू हुआ, मैंने ज़्यादा यहाँ पे कुछ सोचा ही नहीं कि मार्केट के अंदर ठीक है एक रिजेक्शन आया, अब जैसी रिकवरी हो रहा है मार्केट ऑल टाइम हाई के ऊपर है, तो मार्केट घूमेगा तो एक मोमेंटम डेफिनेटली हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बस इतना ही होता है, रिस्क किसको कितना लेना है। कोई ज़्यादा रिस्क लेकर अचानक से मार्केट के अंदर काम करना शुरू कर देगा तो देखिए मार्केट क्या करता है, अभी तो नीचे आ रहा है ऊपर जा रहा है, कल भी ऐसा ही करा था, कहीं ना कहीं मार्केट नीचे जा रहा है, कंप्लीट ऐसा तो नहीं बना रहा लेकिन मार्केट में लगभग ऐसा ही है कि नीचे जाकर ही ऊपर जा रहा है। पैटर्न थोड़े बहुत अलग बना बना सकता है, कभी डायरेक्टली ऊपर बढ़ना शुरू कर देता है, कभी अपना डबल बॉटम ऐसा कुछ बना रहा है, लेकिन मार्केट जा ऊपर है।
तो मार्केट के अंदर क्या होगा कि आप प्रॉफिट बना रहे हो, प्रॉफिट बना रहे हो, अच्छा प्रॉफिट बना रहे हो, एक दिन ऐसा आएगा कि आप, आपको लगेगा कि नहीं मुझे तो क्वांटिटी बड़ा कर लेना चाहिए। आप क्वांटिटी बड़ा करोगे उस दिन में भी मार्केट जब घूमेगा तो मार्केट रिकवरी वगैरह नहीं कर पाए, उस दिन से आपको बचना है। अगर उस दिन से आप बच गए तो प्रॉफिट आप मार्केट के अंदर इस प्रकार की ट्रेंडिंग मार्केट में आराम से बना लोगे। जिस दिन मार्केट के अंदर बन जाए उस दिन निकल जाओ, जिस दिन नहीं बने छोटा लॉस लेके निकल जाओ। वहां पर उस दिन अगर आप एवरेजिंग वगैरह करोगे तो आज के दिन या फिर पहले आपने जो प्रॉफिट बनाया उसमें प्रॉब्लम आप क्रिएट कर दोगे। तो उन चीज़ों से आपको बचना है, ओवर trading से आपको बचना है। जब आपको प्रॉफिट वगैरह नजर आए एग्जिट वगैरह ले लेना है। और मैंने आज के दिन ऐसा ही किया, जैसे ही प्रॉफिट वगैरह नजर आए ब्रेकआउट तक मैंने वेट किया, ब्रेकआउट के बाद जब प्रॉफिट कम होना शुरू हो गया, nifty ब्रेकआउट कर नहीं पाया, तो वहाँ पर सिचुएशन के अकॉर्डिंग मैंने एग्जिट किया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।